अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अगेन एक महीने बाद al Ghafoor grande city की साइट पर आया हूं और आप लोगों को यहां पर होने वाले कंस्ट्रक्शन वर्क की अपडेट दूंगा। तो लास्ट विजिट हमारा पूरे एक महीने पहले हुआ था और आज एक महीने बाद आ, देखते हैं कि al Ghafoor grande city में कितनी न्यू कंस्ट्रक्शन हुई है, क्योंकि पिछले महीनों जो है बारिशें भी हुई हैं तो जिसकी वजह से जो कंस्ट्रक्शन का काम जो है आ, सुना था काफ़ी स्लो हुआ है। तो ये देखिए मैं अभी हूँ टावर्स एंड मॉल्स की साइड पे। तो यहाँ पर जो है टावर्स एंड मॉल्स बनेंगे। तो स्टार्ट में जो आ, एक जो है टावर ये लोग बना रहे हैं तो उस पर जो है मुझे काम में आ, कुछ चेंजिंग नज़र आ रही है कि इन्होंने जो है यहाँ पर आ, जो है काम किया है। तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा और आगे चल के थोड़ा सा दिखाता हूँ कि इन्होंने यहाँ पर कितना काम किया। जो फ्रंट पे जो टावर बनेंगे वहाँ पर जो है इन्होंने जो है काम में तेज़ी जो है वो लेकर आए हुए। तो ये फ्रंट का टावर है, ये देखिए इसी पर जो है उन्होंने ज़्यादा काम किया हुआ है। अब इसके बाद ये है टावर थ्री और टावर थ्री और उसके सामने है टावर वन। तो यहाँ पर जो है कंस्ट्रक्शन हो रही है, ये देखिए टावर थ्री, फर्स्ट स्लैब, सेकंड और थर्ड स्लैब जो है वहाँ पे डल रहा है। अब मैं जो है बैक साइड पे आ गया हूँ और बैक साइड पे देखिए यह है टावर वन की बैक साइड। बैक साइड पे जो है स्लैब नहीं डला है, यानी टावर जो है वन में जो बैक पे कोई भी काम नहीं हुआ है, वैसा का वैसा ही है। उसके बाद ये टावर टू है, टावर टू में फर्स्ट स्लैब डल गई है और सेकंड स्लैब जो है यहाँ पर डल रही है। तो ये देख लीजिए, ठीक है टावर टू में बुकिंग वही देख लीजिए कि ये टावर टू की अपडेट है। उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ टावर थ्री। तो ये देखिए टावर थ्री जो कि सबसे पहले उन्होंने बनाना स्टार्ट किया था, फर्स्ट स्लैब डल गई है, सेकंड डल गई है, थर्ड जो है डल रही है इसकी। आ, ये है टावर थ्री। तो टावर थ्री की जो है ये कंस्ट्रक्शन अपडेट है। फ्रंट साइड से जो इसकी थर्ड स्लैब भी डल गई, जबकि बैक साइड से जो इसकी थर्ड स्लैब पर काम हो रहा है टावर थ्री की। ये देखिए टावर थ्री। उसके बाद टावर फोर, टावर फोर जो है फर्स्ट स्लैब डल गई है, सेकंड डल गई है और थर्ड पे जो है इनके काम हो रहा है। तो थर्ड स्लैब भी डल रही है टावर फोर की। तो ये जो है टावर फोर की कंस्ट्रक्शन अपडेट है। और मज़ीद जो है आगे हम चलते हैं और आप लोगों को यहाँ की कंस्ट्रक्शन अपडेट देते हैं। तो ये देखिए मेरे सामने जो है आप लोगों को लेबर काम करती नज़र आ रही है। ये देखिए, तो टावर वन की जो है ये फर्स्ट स्लैब डल रही है फ्रंट साइड से। ये देखिए टावर वन की फर्स्ट स्लैब पर काम हो रहा है और जो बैक साइड है टावर वन की, यहाँ पर जो है अभी कोई काम नहीं हुआ है। ये देखिए टावर वन, इसी की बैक पे है टावर थ्री और ये रोड, और उसके बाद टावर टू। तो टावर टू की जो है फर्स्ट स्लैब डल गई है और ऊपर जो है मज़ीद अब सेकंड स्लैब डलेगी इसकी। तो आगे हम मज़ीद चलते हैं और आप लोगों को मज़ीद al Ghafoor grande city की कंस्ट्रक्शन अपडेट देते हैं।
मेरी लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि ये लोग सोच रहे हैं जिन लोगों की पुरानी फाइल्स हैं, वाइट वाली फाइल्स, उनका रेट बढ़ाने का लोग सोच रहे हैं। तो आज हमने इनके सीनियर्स मैनेजमेंट से मालूम किया है। तो यहाँ पर इनकी साइट पर इनके एक सीनियर होते हैं जो शायद कामरान नाम है उनका। तो उन कामरान साहब से जो हमारी बात हुई है तो उन्होंने बताया कि वो ये कि वो प्राइस बढ़ाने की तरफ जो है बिल्डर नहीं जा रहा है। तो ये लोग जो है प्राइस नहीं बढ़ा रहे हैं, और क्योंकि उन्होंने ये भी बताया कि इससे जो है बिल्डर का नाम ख़राब होता है और उनकी जो है मार्केट में नाम ख़राब होता है बिल्डर का। तो उन्होंने बिल्डर ने अब ये डिसीजन लिया है कि वो लोन की जो पेमेंट है, यानी तमाम लोग जो है उनकी फ़ाइल्स में लोन भी शामिल है, तो वो जो है उन्होंने लोन लेना जो है स्टार्ट कर दिया है सितंबर के महीने से। तो ये सितंबर का महीना है, इस मंथ जो है आ, मैंने आप लोगों से लेटर का जिक्र किया था लास्ट वीडियो में। तो लेटर जो है भेज रहे हैं वो लोग, आ, लेकिन वो आपको प्राइस बढ़ाने के नहीं भेज रहे, बल्कि वो आपको लेटर भेज रहे हैं कि आप लोगों ने लोन की पेमेंट करनी है। तो लोन की पेमेंट किस तरह करनी है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। उन्होंने तीन ऑप्शन रखे हैं तमाम लोगों के लिए। तो फर्स्ट ऑप्शन ये है कि इस महीने सितंबर में आप लोग हंड्रेड परसेंट जो है लोन की पेमेंट कर दें। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप फिफ्टी परसेंट पेमेंट करें सितंबर में, यानी इसी महीने में, और बाकी जो पेमेंट है वो आपने अट्ठारह महीने में पे करनी है। और तीसरा ऑप्शन ये है कि आप पच्चीस पेमेंट पच्चीस परसेंट पेमेंट करें, यानी पच्चीस परसेंट जो है सितंबर में पेमेंट करें लोन की, और बाकी जो है वो आपने बारह महीने में पे करना है। तो इससे रिलेटेड जो है इन्होंने इनके लेटर्स जो हैं वो प्रिंट हो गए और वो कह रहे थे कि बहुत जल्दी डिस्पैच हो जाएंगे। तो आप लोगों को बहुत जल्द जो है तमाम लोग जिनकी यहाँ पर बुकिंग है उन लोगों को लेटर रिसीव हो जाएंगे और उससे रिलेटेड जो है आपने पेमेंट करनी है। तो फर्स्ट जो इनका ऑप्शन है जो कि इम्पॉसिबल सी बात है, किस तरह जो है आ, हम लोग जो है आ, यानी कस्टमर जो है वो किस तरह से जो है हंड्रेड परसेंट जो है आ, एक महीने के अंदर लोन पे करेंगे। अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी जो है ढाई लाख जो है लोन की अमाउंट है, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनकी सात लाख, आठ लाख, दस लाख और इससे ज़्यादा भी लोन है। तो इन बड़ा जो है ये पॉसिबल नहीं होगा लोगों के लिए कि एक महीने के अंदर लोन पेमेंट करें। और ये भी सुनने में आता है कि जो है हंड्रेड परसेंट पेमेंट देगा तो उसको ये डिस्काउंट देना फिफ्टी परसेंट का, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, इसमें कोई डिस्काउंट नहीं है, क्योंकि अब जो है मटेरियल कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, तो इसी वजह से जो है ये लोग कोई भी डिस्काउंट नहीं दे रहे। और आगे जो है इन एक अपडेट ये भी है कि जैसे कि मैंने आपको लास्ट में ही बताया था कि बुकिंग जो है ये लोग नहीं कर रहे हैं, तो एक महीना जो है पिछला गुजर गया है, आज भी यानी आज तीन सितंबर तक अभी भी इनकी बुकिंग क्लोज है और राइट now ये कोई भी बुकिंग नहीं कर रहे हैं। इन फ्यूचर ये इन ये बुकिंग करेंगे, लेकिन जैसे ही जो प्राइस स्टेबल होगी ये बुकिंग दोबारा स्टार्ट कर देंगे, लेकिन अभी इस वक्त ये al ghafoor grande city की बुकिंग नहीं कर रहे हैं। हमने जो है इनके दो मिनट चौरंगी भी जो ऑफिस है वहाँ भी जाके पता किया है, तो वहाँ से भी जो है बुकिंग नहीं हो रही है और साइट ऑफिस से भी बुकिंग नहीं हो रही है। अभी सिर्फ और सिर्फ ये Al Ghafoor green city की इन्वेंट्री बेच रहे हैं, लेकिन Al Ghafoor grande city की जो है बुकिंग इन्होंने क्लोज़ की हुई है। इन्वेंट्री इनके पास मौजूद है, जैसे ही प्राइस स्टेबल हो जाएंगे तो ये लोग जो है अगेन बुकिंग स्टार्ट कर देंगे। और लोन से रिलेटेड ये है कि ये हाउस बिल्डिंग, इन्होंने कहा है कि हाउस बिल्डिंग के लोन की तरफ ये नहीं जा रहे हैं और इनके साथ कैश फ्लो का मसला है इन, तो इसी वजह से जो इन्होंने ये डिसीजन लिया है कि ताकि ये जल्द से जल्द आप लोग इन्हें पेमेंट करें और ये मज़ीद जो है कंस्ट्रक्शन में तेज़ी लेकर आएँ। तो इन्होंने ये डिसाइड किया है कि अब जो है लोन डिमांड करना शुरू कर दिया है तमाम लोगों से। तो बहुत जल्द जो है आप लोगों को लेटर्स जो है मिल जाएंगे, जिसमें आप लोगों को ये सेटलमेंट करनी पड़ेगी। सितंबर में ही इन्हें बताना पड़ेगा कि आप लोन जो है किस तरह पे करेंगे। तो मज़ीद मैं अपनी जो है कंटिन्यू करता हूँ, आप लोगों को दिखा बताता हूँ कि ये जो है मैं कॉटेजेस की साइड पर हूँ बिल्कुल लास्ट में। तो यहाँ पर भी देखिए कोई इतनी ज़्यादा तेज़ी नहीं है, ये कंस्ट्रक्शन उनकी थोड़ी स्लो हो गई है बारिशों की वजह से। और यहाँ पर जो है ये कॉटेजेस वाली साइड है, तो ये देखिए कॉटेजेस वाली साइड है। और मज़ीद हम आगे बढ़ते हैं और आप लोगों को यहाँ की कंस्ट्रक्शन दिखाते हैं। ये इनके जो है मॉडल कॉटेज और आगे यहाँ पर जो है थोड़ा सा और आगे इनका जो मॉडल बेंगलोर के सामने मस्जिद बन रही, मस्जिद के काम में भी इनके तेज़ी आई है। ये देखिए, तो यहाँ पर भी देखिए लेबर काम कर रही है, आपको काम करती नज़र आएगी। तो यहाँ पर भी इन्होंने काम में थोड़ी सी तेज़ी लेकर आए, लेकिन ओवरऑल जो है इनका काम जो है स्लो है। लेबर जो है इनकी अभी बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आ रही है। आ, हो सकता है कि वो अपने गांव वगैरह गए हुए हों लेबर, इतने ज़्यादा यहाँ पर लेबर मौजूद नहीं है। आ, ये देखिए ये एफ एल टू, तो एफ एल टू की तरफ मौजूद हूँ। ये एफ एल टू का टावर फोर है और टावर फोर जो है उसके ग्राउंड बन गया है और ये जो ग्राउंड में इनकी पार्किंग बनेगी एफ एल टू में वो बन गई है और उसके बाद अब ये स्लैब डालने की तैयारी हो रही है। यहाँ पर स्लैब पूरी डल गई है, ग्राउंड जो है बन गया है। ये टावर थ्री है और टावर थ्री में जो है फर्स्ट स्लैब डल गया है, यानी ग्राउंड ग्राउंड पार्किंग जो है वो पूरी इन्होंने क्लोज कर दिया उसे और बैक साइड पे जो है काम चल रहा है। और इस तरफ से ही मैं आप लोगों को दिखाता हूँ F L two, F L two के जो है इन्होंने टावर वन और टावर टू पे कोई भी काम इन्होंने स्टार्ट नहीं किया है, सिर्फ और सिर्फ इसमें टावर थ्री और फोर पे काम हो रहा है। तो आगे जाके मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये देखिए ये टावर वन और ये देखिए टावर वन और टू की जगह खाली है, ये टावर थ्री और टावर फोर की जगह, ये टावर थ्री है। सबसे पहले टावर थ्री देख लीजिए आप लोग। तो आगे जाने के लिए जगह नहीं है, वरना मैं आप लोगों को और आगे से दिखाता। इन्होंने जो है ग्राउंड जो है इन्होंने पूरा जो ग्राउंड पार्किंग बनी है पूरा वहाँ पर डिगिंग की हुई है, तो आगे जाने का कोई रास्ता नहीं है, वरना मैं आप लोग करीब से दिखाता। यहीं से मैं आप लोगों को जूम करके दिखा रहा हूँ, ये देखिए। अब ये इसकी बैक साइड दिखा रहा हूँ मैं आप लोगों को। तो al ghafoor grande city में जो है कंस्ट्रक्शन थोड़ी स्लो हो गई है, आ, लेकिन ओवरऑल जो है यहाँ पर काम चल रहा है कंस्ट्रक्शन का। तो ये थी al ghafoor grande city की कंस्ट्रक्शन अपडेट।
जिन लोगों को लोन के बारे में समझ में नहीं आया तो उन लोगों में एक बार फिर डिटेल से लोन के बारे में समझा देता हूँ। पहला ऑप्शन ये है कि आप लोगों ने हंड्रेड परसेंट पेमेंट जो है in the month of September यानी इसी महीने में हंड्रेड परसेंट लोन की पेमेंट करनी है, जो कि इम्पॉसिबल है सबके लिए। दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने उस लोन की फिफ्टी परसेंट पेमेंट करनी है और बाकी जो रिमेनिंग बच जाएगी वो आपने अट्ठारह महीने में पे करनी है। और तीसरा ऑप्शन ये है कि आपने पच्चीस परसेंट पेमेंट करनी है in the month of September यानी करंट मंथ इस महीने पे करने और बाकी आपने बारह महीने में पे करने हैं। अब इसकी एग्जांपल ये है कि अगर फॉर एग्जांपल आपका जो लोन है उसकी अमाउंट है ढाई लाख रुपए, तो आप अगर पे कर सकते हैं तो सितंबर के महीने में भी हंड्रेड परसेंट पेमेंट कर सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन ये है कि फिफ्टी परसेंट पेमेंट यानी ढाई लाख में से आपने एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये आपने अभी पे करने हैं सितंबर में, और बाकी जो एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये बच गए वो आपने अट्ठारह महीने में यानी छः हज़ार नौ सौ चवालीस रुपये तकरीबन सात हज़ार के करीब जो है आपने अट्ठारह महीने में पे करने हैं। तो आपको अट्ठारह महीने का रिलैक्सेशन मिल जाएगा अगर आप इस वक्त एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये पे कर देते हैं। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप अगर पच्चीस परसेंट पेमेंट करते हैं यानी बासठ हज़ार पाँच सौ रुपये पे करते हैं तो बाकी जो रिमेनिंग अमाउंट है वो आपको बारह महीने में पे करना पड़ेगा, यानी पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये की किस्त आपको बारह महीने तक पे करनी है। तो अगर फिफ्टी परसेंट पेमेंट कर देंगे तो आपको अट्ठारह महीने का रिलैक्सेशन मिल जाएगा इंस्टॉल इंस्टॉलमेंट में लोन की, और इसके साथ साथ आपको अपनी एज पर शेड्यूल पेमेंट करते रहनी है।